नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल worlds green में। और आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि सरसों की किन किस्मों की बुआई करने के बाद आप गेहूं की बुआई भी कर सकते हैं, यानी सरसों की किन किस्मों की अगेती बुआई आप कर सकते हैं और उनके बाद आप गेहूं की बुआई भी आसानी से कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस लिस्ट में सरसों की पहली वैरायटी जो आती है वो आती है पूसा कंपनी की pusa mastard 25। इसको एन पी जे एक सौ बारह के नाम से भी जानते हैं। इसका पकने का समय 105 से 110 दिन है। क्षेत्र जहाँ पे इसकी बुआई कर सकते हैं उत्तरी पश्चिम राज्य जैसे राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश आदि राज्यों में इसकी बुआई कर सकते हैं। उत्पादन की बात करें तो इसमें 14 से 16 कुंटल पर हेक्टर आपका उत्पादन ले सकते हैं। तेल की मात्रा इसके अंदर होती है उनतालीस से चालीस परसेंट। बुआई का समय जो है इसमें सितंबर से दिसंबर के मध्य तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं, यानी अगेती और पछेती दोनों तरह की बुआई इस किस्म की आप कर सकते हैं। इस लिस्ट में जो दूसरी वैरायटी आती है वो आती है पूसा कंपनी की pusa mastard 27। इसको ई जे सेवनटीन के नाम से भी जानते हैं। इसका पकने का समय होता है 115 से 120 दिन। क्षेत्र जहाँ पे इसकी बुआई कर सकते हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान आदि। उत्पादन की बात कर ले तो इसके अंदर 15 से 17 कुंटल पर हेक्टर आप उत्पादन ले सकते हैं। तेल की मात्रा इस वैरायटी के अंदर होती है इकतालीस से बयालीस परसेंट। बुआई का समय जो है इस वैरायटी का आप सितंबर माह में इसकी बुआई कर सकते हैं, या अगेती बुआई इसकी आप कर सकते हैं। तीसरे नंबर की वैरायटी जो आती है इस लिस्ट में वो आती है पूसा ही कंपनी की pusa mastard 28। पकने का जो समय है इस वैरायटी का है 105 से 110 दिन में पक के तैयार हो जाती है। क्षेत्र जो है इसके हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली आदि में इसकी बुआई कर सकते हैं। उत्पादन की बात करें तो इसमें सबसे ज़्यादा उत्पादन निकलता है पूसा कंपनी की बाकी वैरायटियों से, यानी इसमें 17 से लेके 19 तक क्विंटल पर हेक्टर की उत्पादन ये आपको दे देता है। तेल की मात्रा की बात करें इसमें इकतालीस से बयालीस परसेंट तेल की मात्रा होती है। बुआई का समय जो है सितंबर से दिसंबर मध्य तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं, इसकी अगेती और पछेती बुआई भी कर सकते हैं। तो इसकी आप अगेती बुआई करके बाद में गेहूं की फसल भी ले सकते हैं। इस लिस्ट में जो चौथा नंबर आता है वो आता है पूसा बहार। ये पूसा कंपनी की ही एक वैरायटी है। तो इसमें पकने में जो समय लगता है इसको 108 से 110 दिन इसमें पकने में लगता है। क्षेत्र जहाँ पे आप उगा सकते हैं इस वैरायटी को असम, बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल आदि में। उत्पादन जो होता है इसका 10 से 12 कुंटल पर हेक्टर आप इसका उत्पादन ले सकते हैं। सबसे कम उत्पादन निकलता है इसमें बाकी वैरायटियों से। तेल की मात्रा इसके अंदर होती है 40 से इकतालीस परसेंट। बुआई का समय है इसके अंदर आप अगेती बुआई इसकी कर सकते हैं। इसके बाद जो अगली वैरायटी आती है वही आती है पूसा कंपनी की अग्रणी, यानी पूसा अग्रणी। इसको हम एस ई जे टू के नाम से भी जानते हैं। पकने का समय है इसका 110 दिन में ये पक के तैयार हो जाती है। क्षेत्र उत्तरी भारत में आप इसकी बुआई आसानी से कर सकते हैं। उत्पादन जो है इसका 16 से 17 क्विंटल पर हेक्टर उत्पादन इसका आराम से हो जाता है। तेल की मात्रा की बात करें तो इसके अंदर उनतालीस से लेकर चालीस परसेंट हमारा तेल की मात्रा होती है।
इस लिस्ट में जो अगला नाम आता है वो आता है पीली सरसों, यानी जो आपकी गोल्डी है वो आपकी येलो हाइब्रिड सीड्स आते हैं। इसका जो पकने का समय है सबसे कम समय में पक के तैयार हो जाती है ये येलो सरसों। इसका जो पकने का समय होता है नब्बे से पचानवे दिन में ये पक के तैयार जाती है। क्षेत्र उत्तरी भारत में इसको आप आसानी से उगा सकते हैं। उत्पादन की बात करें तो आठ से नौ क्विंटल पर हेक्टेयर आप इसके उत्पादन ले सकते हैं, यानी पैदावार ले सकते हैं। तेल परसेंट की बात करें तो इसमें चालीस परसेंट तेल की मात्रा होती है। बुआई का समय सितंबर से लेकर नवंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। इस लिस्ट में जो अगला नाम आता है वो आता है आपका पीली सरसों ही, जो कि है आपकी त्रिकुटा कंपनी की गोल्डन नाइन्टी नाइन। ये आपका येलो हाइब्रिड सीड्स हैं। समय जो पकने में लगता है सौ से एक सौ दस दिन में पक के तैयार हो जाती है। उत्पादन की बात करें तो इसमें सात से आठ कुंटल पर एकड़ आप इसका उत्पादन ले सकते हैं। तेल की मात्रा की बात करें तो इसमें तेल सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है, बयालीस से तिरालीस परसेंट इसमें तेल की मात्रा होती है। दाना मोटा, पीला और वजनदार होता है। बुआई का समय कब है आपका? सितंबर से दिसंबर तक मध्य तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। तो ये थी सात वैरायटी सरसों की जिनको आप बुआई कर सकते हैं, अगेती बुआई कर सकते हैं और उसके बाद आप गेहूं की बुआई आसानी से कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। Thank you.